हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के लाई हूं केक बनाने की बहुत ही आसान सी रेसिपी। अगर आप बेकरी जैसा सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आप भी बहुत ही आसानी से अपने घर में केक बना सकें, वो भी बिना ओवन बिना माइक्रोवेव के। आप इसे कढ़ाई में अच्छे से बेक कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हम केक बनाना शुरू करते हैं। केक बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बड़ा सा बाउल चाहिए। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं बड़ा सा जिसमें आप बैटर तैयार कर सकें। और अब हम इसमें लेंगे घी। तो मैं यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीब घी ले रही हूँ। आप घी की जगह पे मक्खन या फिर ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे आधी कटोरी दही। ध्यान रहे हमें दही यहाँ पे मीठी दही का इस्तेमाल करना है, खट्टी दही नहीं डालना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी पीसी हुई चीनी। और चीनी डालने के बाद ही अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो अभी मैं आधा ग्लास के करीब ही दूध डाल रही हूँ। बाकी का जब हमें ज़रूरत होगा उस टाइम पे हम थोड़ा थोड़ा सा करके दूध ऐड करते जाएंगे। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप इसे मिक्स करने के लिए हैंड विस्कर या फिर एक चम्मच ले लें और उसे अच्छे से मिक्स कर लें। और ये देखिए आप लोग देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो चलिए अब हम इसे साइड में रखते हैं और अब हम सारी जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हैं उन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे फिर से एक ली हूँ बाउल जिसमें हम सारी सूखी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो कटोरी मैदा। मैदे की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा करें। आपको जिस बर्तन में बेक करना है उस हिसाब से यहाँ पे मेज़र करें ताकि आपको के, केक को बेक करने में आसानी हो। और मैदा लेने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ नमक, एक से दो चुटकी जितना हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा, एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी सूखी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो चलिए अब हम इसे साइड में रखते हैं। और अब हम पहले वाले बाउल को लेंगे जो हम घोल तैयार करके रखे हैं, उसमें हम मैदे को थोड़ा थोड़ा सा करके डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप एक ही साथ मैदा ना डालें, नहीं तो इसमें लम्स बनने के चांसेस होते हैं, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा सा करके डालते जाएँ और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएँ। मैं यहाँ पे तीन चार बार में करके पूरा मैदा डाली हूँ और लास्ट में मैं यहाँ पे पूरा ही मैदा डाल दे रही हूँ। और अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद अगर हमें लगे कि इसमें दूध डालने की ज़रूरत है तब हम इसमें दूध डालेंगे। और ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हमारा जो बैटर है वो काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे और दूध डालने के बाद हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमारा केक का बैटर बन के तैयार हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए आप लोग, हमें बिल्कुल इसी तरह का रखना है, इससे ज़्यादा पतला नहीं करेंगे हम इसे। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप डाल दें, अगर आपके पास ना हो या फिर अगर आपको पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो मैं इसमें दो चम्मच भर के डाल रही हूँ कस्टर्ड पाउडर और ये वनीला फ्लेवर का है। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर ना हो तो आप इसकी जगह पे वनीला एसेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको चॉकलेट केक खाना हो तो आप इसमें चॉकलेट पाउडर ऐड कर दें। और अब हम फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
कस्टर्ड पाउडर भी अच्छे से मिक्स हो गया है, हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे ढक के साइड में रख देते हैं थोड़ी देर के लिए, ताकि हमारा बैटर थोड़ा सा रेस्ट कर ले। और जब तक हमारा बैटर रेस्ट करेगा तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक केक टिन। अगर आपके पास केक टिन ना हो तो आप इस तरह का कोई भी बर्तन ले सकते हो जिसका ऊपर और नीचे का भाग दोनों ही बराबर हो इस तरह से, तो आप कोई भी बर्तन में बना सकते हैं अगर आपके पास केक टिन ना हो तो। और अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल या फिर घी लगा के इसकी ग्रीसिंग कर देंगे ताकि हमारा केक अच्छे से बेक होने के बाद निकल जाए। या फिर अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस तरह से हम ब्रश की सहायता से अच्छे से घी को चारों तरफ से फैला देंगे। और घी को फैलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मैदा और इसकी अच्छे से हम डस्टिंग करेंगे। इस तरह से हमें मैदा डालने के बाद इस तरह से केक टिन को उठाना है और चारों तरफ मैदे को अच्छे से फैलाना है। इस तरह से मैदा डालने के बाद केक जो है वो बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। और ये देखिए मैदा भी अच्छे से मैं फैला ली हूँ यहाँ पे। और जो एक्स्ट्रा मैदा बचा है उसे हम निकाल लेंगे। तो हमारा केक टिन भी रेडी हो गया है। और अब मैं यहाँ पे ली हूँ टूटी फ्रूटी। आप इसकी जगह पे ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और टूटी फ्रूटी में भी हम थोड़ा सा डालेंगे मैदा और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से अगर आप मैदा डालते हैं तो टूटी फ्रूटी जो है वो नीचे जाके पेंदी में नहीं बैठते हैं, वो पूरे केक में अच्छे से फैलेंगे। इस तरह से अगर आप मैदा लगा के डालते हैं तो। और ये देखिए हमारा टूटी फ्रूटी भी तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे भी साइड में रखेंगे। और अब हम केक टिन में बैटर को डालेंगे, जो कि हम केक का बैटर तैयार किए हैं उसे अब हम केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इस तरह से हमें केक टिन में बैटर को अच्छे से ट्रांसफ़र कर लेना है। पूरा ज़्यादा भर के नहीं डालेंगे हम इसे। केक टिन में हमें आधा ही रखना है, क्योंकि केक जैसे जैसे बेक होगा वो ऊपर तक आएगा, इसलिए आप टिन को ना भरें। और मैं यहाँ पे बैटर थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाई हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा अलग से बनाना है। और अब इस तरह से केक टिन में डालने के बाद बैटर को हम थोड़ा सा टैप कर देंगे और अब हम इसके ऊपर से डाल देंगे टूटी फ्रूटी। और ये देखिए मैं इस तरह से टूटी फ्रूटी को अच्छे से फैला दी हूँ। और ये देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पे छोटे केक टिन में अलग से बैटर रखी हूँ क्योंकि मेरी बेटी को टूटी फ्रूटी पसंद नहीं है, इसलिए मैं उसके लिए अलग से बना रही हूँ। और मैं यहाँ पे एक कढ़ाई में थोड़ा सा नमक डाल के और इसे प्री हीट होने के लिए रख दी थी। तो अगर आपके पास भी ओवन माइक्रोवेव ना हो तो इस तरह से कढ़ाई में बहुत ही आसानी से केक को बेक कर सकते हैं। कढ़ाई को प्री हीट करने के बाद हम इसमें एक छोटा सा प्लेट या फिर अगर आपके पास स्टैंड हो तो स्टैंड रख दें और उसके बाद हम इसके ऊपर से केक टिन को रख देंगे और अब हम इसे अच्छे से कवर कर देंगे और अब हम इसे 30 से 40 मिनट के लिए कम से कम पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। जैसे ही लगभग 40 मिनट हो जाए उसके बाद हम इसका कवर हटा के और एक बार चेक करेंगे।
अगर आपको लगे कि आपका केक 40 मिनट में भी अच्छे से नहीं पका है तो आप इसे पाँच मिनट के लिए और ढक दें ताकि केक अच्छे से पक जाए। तो चलिए अब मैं आप लोग को चेक करके दिखाती हूँ। इसे चेक करने के लिए चाकू या फिर टूथपिक ले लें और इस तरह से हमें केक के बीच में डाल के और इसे चेक कर लेना है। चाकू क्लीन आया मतलब केक हमारा अच्छे से पक गया है। तो ये देखिए आप लोग देख सकते हैं चाकू अच्छे से बाहर आ रहा है क्लीन होके। बहुत ही थोड़ा सा नीचे लग रहा है। तो मैं यहाँ पे केक को इसी तरह से कढ़ाई में ही छोड़ दे रही हूँ थोड़ी देर के लिए, गैस बंद करने के बाद भी इस तरह से केक अच्छे से पक जाते हैं। अगर आप केक को पूरा पका लेंगे और अगर आप इसे कढ़ाई में थोड़ी देर के लिए भी छोड़ देंगे गैस कर, बंद करने के बाद भी, तो केक ओवर कुक हो जाता है। इसलिए मैं गैस को थोड़ा सा पहले ही बंद कर दी हूँ। और 10 मिनट छोड़ने के बाद अब मैं केक को बाहर निकाल ली हूँ। चलिए अब मैं आप लोग को इसे पलट के दिखाती हूँ, इसे निकाल के दिखाती हूँ। ये बहुत ही आसानी से बाहर निकल आया है। तो इस तरह से चाकू को आप साइड साइड से एक बार लगा दें, इससे केक बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। इस तरह से केक टिन को एक थाली में पलट दें और थोड़ा सा ऊपर से टैप कर दें और ये देखिए केक बहुत ही आसानी से बाहर आ गया है। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आया है, बिल्कुल भी जला हुआ सा नहीं दिख रहा है। तो चलिए अब मैं आप लोग को काट करके दिखाती हूँ कितना ज़्यादा स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना है हमारा केक। और ये देखिए केक बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है, बहुत ही अच्छे से पका है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो आप कभी भी इस तरीके से अपने घर में आसानी से केक बना सकते हैं। तो अगर आप लोग को केक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम फिर मिलेंगे इसी तरह से एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।